नर्सिंगपुर जिले के चीचली ब्लॉक के अंत्रगत भैरोपुर से लेटी गाउं में बिजली की बड़ी लाइन के तार गिरने से तीम मवेशियों की मौके पर ही मौत हो गे वहीं बड़ा हसा होने से टला क्योंकि मौके पर धर्जनों लोग एवं सैक्णों पशू थे मौजूद बिजली विबाग की बड़ी लापरवाही आइस्सा में लकडी के खंबे के भरोसे लापरवाही पूर्वक लगाए गये थे तार इस पर बिजली विबाग का कोई भी अ की बजाए एक लकडी के खंबे से उंचा करके रखा हुआ था और इस लकडी के खंबे ने शौर्ट सार्किट की बजास से आग पकड़ी और तार नीचे जमीन पर गिर गया जिसके चलते नीचे दरजनों पशू एमम कई चरवाहे बाल बाल बची आलाग इतार गिरने से त काई घंटों तक विजली विभाग से कोई भी कर्मेचारी अधिकारी मौके पर नहीं पहुचे और नहीं उनके फोन रिसीव हुए जब इस बात की सुचना इस्तानिय विधायक को दी गई तब विधायक संजय शर्मा के प्रियास के बार विजली को बंद किया जा सका वरना और भी गंभीर प्रिडाम हो सकते थे गाउं के लोगों ने जहा मुआवजे की मांगी है वहीं लापरवाही करने वाले कर्मचारीयों पर कड़ी कारवाही की मांगी है इस पूरे मामने पर विजली विभाग के अधिकारी कैमरे के सामने कुछ भी कहने से बच रही है क्या गटना हुई? क्या लाइन मेन मुबाइल बंद करें हैं तो कि रहाएं लाइन मेन से जेख लो और कितने भी सी ते ने के पीछे साफ कम कम गगा इसी नबे सो सो मभी सी अधिए पीछा और 40-40 आदमी है तो अलब जो चराने वाले तो जंगल से हार से क्षिस से आप बारो कोई दोर चराने वा लाओं औरे बहुत बड़ा हास सब बच गया ठीक है अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खबर तेखने के लिए हमारे चैनल पुलिस बीरोक्रेट्स न्यूज को बेल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी के लिए हम 01-1886-9770-229999